विकलांग बच्चे के माता पिता की मदद कैसे कर सकते हैं ताकि उन्हें सही गाइडेंस और डायरेक्शन मिल सके?
यस, ये बहुत ही सुंदर प्रश्न है एक्चुअली, क्योंकि हम जैसे नॉर्मल जो बच्चे हैं, एक्चुअली इनको हम स्पेशल बच्चे कह सकते हैं। तो जो नॉर्मल बच्चे हैं उनके माता पिता के लिए तो फिर भी बहुत आसान होता है, परंतु जो ये स्पेशल बच्चे हैं उनके माता पिता को समझ में ही नहीं आता है कि इन बच्चों के साथ हम क्या करें, हम अपने साथ क्या करें, क्योंकि वो बच्चों को ना ही अपनी समझ है, ना ही दुनिया की और ना ही किसी और चीज़ की। तो इनके साथ डेफिनेटली चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल होती है। परंतु अगर माता पिता ये समझ ले कि ये बच्चे को सोल लेवल पे हम ही सिलेक्ट करके आए हैं, अगर माता पिता ये समझ ले कि ये बच्चे के लिए रेजिस्टेंस रखने से पहले सबसे पहला जो काम है वो है इनको एक्सेप्ट करना, क्योंकि जब हम एक्सेप्ट करते हैं ना तो वहाँ पे ही हमारी 50% प्रॉब्लम्स कम हो जाती है, क्योंकि जो प्रॉब्लम है वो वैसे भी दिमाग में रहती है। तो जैसे ही हमने पूरे हृदय से बच्चे को एक्सेप्ट किया तो हमारी उनके साथ जो स्ट्रगल है वो कम हो जाएगी। वो बच्चों का जिद या रोना या उनका क्रैंकीपना या जो भी है वो अपने आप acceptance के जोन में आ जाएगा। क्योंकि जब हम एक्सेप्ट करते हैं ना तब क्या होता है कि हम दोनों हाथों से काम कर पाते हैं, और जब भी हम रेजिस्ट करते हैं तो हम एक हाथ को बांध करके कोई भी चीज़ को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो उन माता पिता के लिए सबसे पहला जो काम है वो है acceptance.
मैम, जैसा कि आपने कहा कि acceptance आना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इस चीज़ को एक्सेप्ट कर पाना कि मेरा बच्चा स्पेशल है, मेरा बच्चा क्यों नॉर्मल नहीं है, ये एक माँ के लिए और एक पिता के लिए और जो वो बच्चा है उसके लिए भी बहुत मुश्किल होता है। लेकिन हमें acceptance लाना बहुत ज़रूरी है, जैसा कि आपने कहा।